नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की इन्फलेजन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, इन्फलेजन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इन्फलेजन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की इन्फलेजन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Inflagen Tablet का उप्योग बुखार होने पर, शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए Inflagen Tablet का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है, तो Inflagen Tablet दर्ध के साथ साथ सूजन को भी कम करती है Inflagen Tablet का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, बुखार होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में Inflagen Tablet का उ प्योग किया जाता है. Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Inflagen Tablet की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में Inflagen Tablet की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे बदभजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, kबज होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर खुझली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूब कम होना, दस्थ होना और liver enzyme बढ सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में इंफलेजिन टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती हैं और शरील में खून की कमी हो सकती है इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक इन्फलेजिन टैबलेट का सेवन करने की वज़ा से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे की इन्फलेजिन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. इन्फलेजिन टैबलेट को खाना खाने के बाद ल होने पर ही इन्फलेजिन टैबलेट को लेने की सला देते हैं. इन्फलेजिन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको इन्फलेजिन टैबलेट को लेने से पहले ब्लीडिंग की समस्या होने पर किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर इन्फलाजिन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना इन्फलाजिन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इन्फलाजिन टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है। लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। इसलिए जरूरत पढ़ने पर स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर इन्फलाजिन टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना।